Hello everyone, welcome to Career Endeavour. So Career Endeavour लेके आ रहा है new batch for PGT, that is post graduation teacher, जो कि पोस्ट निकाली गई है by BPSC, that is Bihar Public Service Commission. ठीक है, और ये जो बैच शुरू होने वाला है वो शुरू होने वाला है 15 जून 2023 को। ठीक है, और ये जो बैच रहेगा वो कैसा रहेगा? क्रैश कोर्स टाइप बैच रहेगा आपका, क्रैश कोर्स टाइप बैच रहेगा, जिसके अंदर आपको प्रोवाइड किए जाएँगे रिकॉर्डेड लेक्चर्स, रिकॉर्डेड लेक्चर्स उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट से रिलेटेड, साथ ही साथ आपकी रिवीजन कराई जाएगी through test series, through practice set. Practice set के थ्रू आपकी क्या कराई जाएगी? रिवीजन कराई जाएगी। साथ ही साथ आपको टेस्ट सीरीज भी प्रोवाइड की जाएगी जो कि सॉल्यूशन के साथ होगी। तो ये तीनों चीजें जो होंगी वो कोर्स में इंक्लूडेड होंगी, that is recorded lectures, revision through practice sets और टेस्ट सीरीज आपको विद सॉल्यूशन मिलेगी। और ये बैच शुरू होने वाला है 15 जून से। ठीक है, तो ये जो पोस्ट है, ये जो बेसिकली जो बैच होगा वो कौन-कौन से सब्जेक्ट के लिए होगा, तो ये होंगे आपके सब्जेक्ट्स that is physics, आपका केमिस्ट्री, मैथ्स, ठीक है, बायोलॉजी, साथ ही साथ कंप्यूटर साइंस के लिए भी। तो पाँचों सब्जेक्ट्स के लिए ये बैचेस रहेंगे। ठीक है, आप ये वाला फॉर्म फिल कर सकते हैं, 15 जून से इसकी फिलिंग स्टार्ट है और 12 जुलाई तक आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं बीपीएससी के साइट पे जाके। फर्दर मैं इस पोस्ट के बारे में बता देता हूँ। अगर हम इस पे पोस्ट में देखेंगे तो यहाँ पे जो है ये वैकेंसीज बता रखी है हर सब्जेक्ट से रिलेटेड। पीजीटी की जो वैकेंसीज है that is यहाँ पे जैसे केमिस्ट्री है, मैथ्स है, ठीक है, तो ये उनके डिफरेंट डिफरेंट, अ, जो कैटेगरी है उसके बेसिस पे आपकी वैकेंसीज बता रखी है। अगले पेज पे भी देखेंगे तो यहाँ पे भी कुछ वैकेंसीज दे रखी है, जैसे कंप्यूटर साइंस वगैरह की वैकेंसीज यहाँ पे गिवन है अलग-अलग कैटेगरी के हिसाब से। ठीक है, तो यहाँ पे ये वैकेंसी बता रखी है, तो आप इसको डिटेल में पढ़ सकते हो, डिटेल एडवर्टीजमेंट प्रोवाइड की जाएगी आपको। ठीक है, इसके बाद अगर हम आगे देखते हैं तो यहाँ पे जो है ये आपको बता रखा है, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया बता रखा है कि अगर आप पीजीटी के लिए अंदर अप्लाई करना चाहते हैं तो आपके पास पोस्ट ग्रेजुएशन होनी चाहिए। ठीक है, पोस्ट ग्रेजुएशन में आपके पास 50% मार्क्स अटेन होने चाहिए, साथ ही साथ आपके पास बीएड होनी चाहिए, बीएड होनी चाहिए। ठीक है, तो बीएड भी कंपलसरी है आपकी। ठीक है, साथ ही साथ यहाँ पे आपको क्या दे रखे है, पीजी में आपको कोर्सेज वगैरह बता रखे हैं कि अगर आप फिजिक्स के लिए अप्लाई कर रहे हो तो इनमें से कोई एक आपके पास होना ही चाहिए। एमएससी के अंदर केमिस्ट्री में अप्लाई कर रहे हो तो केमिस्ट्री या बायोकेमिस्ट्री, ठीक है, ऐसी बायोलॉजी या मैथ्स के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हो तो मैथमेटिक्स, अप्लाइड मैथमेटिक्स में से कुछ आपके पास होना चाहिए एमएससी के अंदर। तो ये आपके कुछ सब्जेक्ट्स लिख रखे हैं, ठीक है, पोस्ट ग्रेजुएशन लेवल के लिए। साथ ही साथ अगर आप नीचे देखोगे तो यहाँ पे, यहाँ पे कंप्यूटर साइंस की पूरी एलिजिबिलिटी लिखी हुई है कि कौन कौन अप्लाई कर सकता है फॉर द कंप्यूटर साइंस, तो यहाँ पे पूरी एलिजिबिलिटी है। साथ ही साथ इसी के लिए अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे मेंशन कर रखा है कि पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए आपका एस्टेट पेपर टू क्लियर होना जरूरी है, जो कि स्टेट टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है, उसका पेपर टू क्लियर होना जरूरी है। तो यहाँ पे उन्होंने मेंशन कर रखा है फॉर पोस्ट ग्रेजुएशन, ठीक है। इसके बाद अगर हम आगे देखते हैं तो यहाँ पे जो है वो पेपर का पैटर्न डिसाइड कर रखा है, ठीक है। तो आप किसी भी पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो पेपर वन जो है वो आपके लिए क्या है, कंपलसरी है, जो कि लैंग्वेज पेपर रहेगा। ये दो घंटे का पेपर होगा जिसमें हंड्रेड क्वेश्चंस आएँगे, ठीक है। ये दो पार्ट्स में डिवाइड कर रखे हैं, दैट इज ट्वेंटी फाइव और सेवेंटी फाइव क्वेश्चंस के अंदर। अगर आप ट्वेंटी फाइव क्वेश्चंस की बात करेंगे तो ये कंपलसरी होते हैं, दैट इज इंग्लिश क्वेश्चंस है, ठीक है। ये इंग्लिश है जो कि कॉमन रहेंगे सबके अंदर, ठीक है, इंग्लिश लैंग्वेज का है। और जो सेकंड है 75 क्वेश्चंस है, वो आप लैंग्वेज खुद डिसाइड करेंगे, दैट इज हिंदी या फिर उर्दू या फिर बांग्ला, ये आप लैंग्वेज जो डिसाइड करोगे उसी के बेसिस पे यहाँ पे क्वेश्चंस आएँगे। लेकिन एक फायदा है, दैट इज इसमें कोई नेगेटिव मार्किंग नहीं है। साथ ही साथ आपको ये दोनों को मिला के आपको सिर्फ थर्टी परसेंट स्कोर करने हैं, ये आपका क्वालिफाइंग रहता है, ठीक है। दोनों को मिला के आपके पास आने चाहिए सिर्फ थर्टी परसेंट मार्क्स, तो ये इजिली अटेनेबल है, ठीक है। अगर हम साथ में बात करते हैं तो ये तो पहला है, और सेकंड पेपर जो होता है वो आपका होगा जो कि सब्जेक्ट रिलेटेड होगा। इसके अंदर आपके आते हैं, ये भी दो घंटे का होगा जो कि 120 क्वेश्चन आते हैं, उनको भी दो पार्ट में डिवाइड कर रखा है, दैट इज 80 एंड 40 क्वेश्चंस। ये जो 80 क्वेश्चन रहते हैं जिस भी सब्जेक्ट के लिए आप अप्लाई करेंगे वो पर्टिकुलर सब्जेक्ट रिलेटेड क्वेश्चंस होंगे। साथ ही साथ ये जो 40 क्वेश्चंस है ये किसके लिए होते हैं, जो आप जीएस वगैरह करते हैं, जीएस हो गया, एप्टी हो गया, एप्टीट्यूड हो गया, रीजनिंग हो गया, तो यहाँ पे मेंशन इन्होंने कर रखा है, ठीक है। तो ये 40 क्वेश्चंस वो रहते हैं और साथ में 80 क्वेश्चन आपके सब्जेक्ट रिलेटेड रहते हैं। तो ये दो पेपर आपके होंगे फॉर द पीजीटी केमिस्ट्री, ठीक है। पीजीटी आप जो भी सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करोगे उस पर्टिकुलर सब्जेक्ट के लिए, ठीक है। तो ये जो हमारा बैच है वो 15 जून 2023 से स्टार्ट हो रहा है। फर्दर आप हमारे बैच के बारे में अगर नॉलेज लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डिटेल्स गिवन है, साथ ही साथ ये डिटेल एडवर्टीजमेंट भी आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। और हमारे इनिशिएटिव के बारे में जानने के लिए हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए, हमें लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.